मौसम से जो राहत मिली थी, एक्यूआई जो 100 और 150 के आसपास आ गया था, दिवाली के पटाखों और पराली के धुओं ने एक बार फिर उसे 400 के पार बना दिया और राजधानी दिल्ली एक बार फिर से गैस चैम्बर में तब्दील हो गई है। इस वक्त हम लोग इंडिया गेट के पास कर्तव्य पथ पर मौजूद हैं और क्या हालात हैं हम आपको दिखाते हैं। आप देखिए, अगर साधारण सामान्य मौसम होता तो सामने जो राष्ट्रपति भवन है यहाँ से कुछ दूरी पर, वो इस जगह से साफ नजर आता है, लेकिन धूल और धुएं ने राष्ट्रपति भवन को यहाँ से विजिबल नहीं रहने दिया, यहाँ से कुछ भी नजर नहीं आ रहा है। यही कमोबेश हालात पूरे दिल्ली के और एनसीआर इलाकों के हैं, क्योंकि एक्यूआई 400 के पार पहुंच गया है। जो मौसम जब परिवर्तन हुआ था और बारिश हुई थी, जो एक्यूआई 100 से 150 के आसपास पहुंच गया था, वो एक बार फिर से 400 के पार पहुंच गया है। और ये हालात कब तक बने रहेंगे उसके बारे में अभी साफ तौर पर नहीं कहा जा सकता। हालांकि ग्रैप 4 स्टेज लागू है, कई सारे प्रतिबंध लागू हैं, गैर जरूरी जो भी निर्माण है उनको रोक दिया गया है। डीजल और प्रतिबंधित गाड़ियों पर एक प्रतिबंध है दिल्ली में चलने पर कि जो पेट्रोल गाड़ियां हैं वो बी एस थ्री की नहीं चल सकती, जबकि जो डीजल गाड़ियां हैं उनको लेकर के भी अलग-अलग तरीके से प्रतिबंध है। लेकिन इसका मौसम पर कोई खास प्रभाव देखने को नहीं मिल रहा। राजधानी दिल्ली और एनसीआर का इलाका एक बार फिर से गैस चैम्बर में तब्दील हो गया है। दिल्ली और एनसीआर की हवा एक बार फिर से जहरीली हो गई है और उसकी वजह रही दो, एक तो दिवाली के दिन जो पटाखे छूटे, इसके अलावा जो पराली का धुआं है वो राजधानी दिल्ली पहुंच रहा है। जिस जगह पर हम मौजूद हैं ये कनॉट प्लेस का इनर सर्किल है और पीछे आप डिस्प्ले बोर्ड जो देख रहे हैं, इनर सर्किल की एक्यूआई आप अगर देखेंगे तो चार सौ चौवन शो कर रहा है। हालांकि जिस दिन बारिश हुई थी उस दिन यहीं का एक्यूआई सिर्फ पचासी शो कर रहा था। बारिश के पहले हालांकि ये 400 के ऊपर ही था एक्यूआई, लेकिन मौसम में परिवर्तन हुआ, बारिश हुई और एक्यूआई जो है वो 100 से नीचे आ गया था, जो बेहद संतोषजनक था और अब बेहद खतरनाक स्थिति में पहुंच गया है। अब इस जो एक्यूआई है ये कब नॉर्मल होगा, कैसे इससे लोगों को निजात मिलेगी, फिलहाल इसका कोई जवाब किसी के पास नहीं है। प्रतिबंध लागू किए गए हैं, लेकिन उन प्रतिबंधों का दिल्ली की हवा पर कोई खास असर होता हुआ नजर नहीं आ रहा। कैमरामैन अंकित खंडेलवाल के साथ हिमांशु मिश्रा।